दोस्तों अभी Alice Coin की प्राइस की बात करें तो इसकी प्राइस ऑलमोस्ट 13.8 यूएसडीटी चल रही है। 24 आवर में ऑलमोस्ट हमें 10% का इसमें डंप देखने को मिला है। इसके प्राइस मूवमेंट के बारे में बात करेंगे, कहाँ पर इसको एक सपोर्ट एरिया यहाँ पर मेंटेन करके रखा है इसने, कौन से एरियाज यहाँ पर इसको रेजिस्टेंस फेस करने को मिलेगा, और हम इसमें अगर एंट्री लेना चाहते हैं, अगर आप इसमें एंट्री लेना चाहते हैं तो कौन से एरियाज है जो आपके लिए बेस्ट एंट्री पॉइंट्स हो सकते हैं, और आपने इससे पहले एंट्री ली है तो कौन से एरियाज है जहाँ तक आपको नज़रें रखनी है। सारी चीज़ों के बारे में बात करेंगे इस वीडियो में। उससे पहले अगर आपने अभी तक CoinDCX app download नहीं किया है तो जल्दी से CoinDCX app download करें, क्योंकि इसमें मिल रहा है सौ रुपये का Ethereum as a sign up bonus, और आप अपने दोस्तों को रेफर करके भी इथेरियम अर्न कर सकते हो। तो यहाँ लिंक डिस्क्रिप्शन में, यहाँ से आप डाउनलोड करेंगे तभी आपको ये साइन अप बोनस देखने को मिलेगा। अभी मार्केट में हमें अच्छा खासा रिट्रेसमेंट देखने को मिला। बीटीसी ने से को 52 वाले एरिया से रिजेक्शन मिला और वापस 50,800 के अराउंड में डेली क्लोजिंग की। उसके बाद वापस अच्छा खासा रिट्रेसमेंट देखने को मिला और इसी टाइप से सारे जो कॉइन्स है जो जिनमें हमें अच्छा पंप देखने को मिला था वो सारे कॉइन्स में वापस 10% के अराउंड का हमें डंप देखने को मिला। इसने 15.7 वाला एरिया यहाँ पर कल की डेट में नाइट के टाइम में टच किया था और वापस हमें रिट्रेसमेंट देखने को मिला। ऑलमोस्ट 13.2 वाला एरिया इसने टच किया। यहाँ पर एक थर्टीन वाला जो एरिया है, थर्टीन वाला एरिया पर इसको रेजिस्टेंस और सपोर्ट है। इससे ऊपर इसने डेली क्लोजिंग की थी। पहले प्रीवियस सपोर्ट जो था वो टेन से लेकर टेन पॉइंट फाइव वाला सपोर्ट एरिया था, इससे ऊपर इसने सस्टेन किया। अच्छा खासा रिट्रेसमेंट था, ट्वेंटी एट से अराउंड इलेवन यूएसडीटी पहुंच गया था ये, ऑलमोस्ट कहें सेवेंटी परसेंट का डंप था और यहाँ पर इसने सस्टेन किया। यहाँ से एक जो इसको रेजिस्टेंस एरिया मिल रहा था थर्टीन यूएसडीटी वाला एरिया इसको रेजिस्टेंस था और ये इसके लिए सपोर्ट निकल के आया। इससे ऊपर इसने डेली क्लोजिंग की यहाँ पर दो तीन दिन और इससे ऊपर सस्टेन कर रहा है। अभी अगर इससे ऊपर आज की डेली क्लोजिंग करता है तो हम इसी एरिया पर इसको इसकी प्राइस देख सकते हैं थर्टीन यूएसडीटी से ऊपर। अगर थर्टीन यूएसडीटी से नीचे डेली क्लोजिंग होती है तो फिर हमें हो सकता है ट्वेल्व या इलेवन वाले एरिया भी ये टच करता हुआ दिख सकता है। तो अगर आप इसमें एंट्री लेना चाहते हैं तो थोड़ा सा यहाँ पर वेट करिए थर्टीन यूएसडी का या फिर आज की डेली क्लोजिंग का। हाँ, थोड़ी सी रिस्क एंट्री ज़रूर आप ले सकते हैं कि नहीं यार थर्टीन यूएसडीटी से नीचे नहीं गया, बाई चांस यहाँ से अप हो गया तो, तो वो मार्केट पर डिपेंड करेगा, यहाँ पर Bitcoin की प्राइस पर डिपेंड करेगा कि Bitcoin अभी forty nine thousand eight hundred seven hundred के अराउंड ट्रेड कर रहा है, यहाँ से ऊपर आता Bitcoin वापस से तो इनकी प्राइस में हमें मूवमेंट देखने को मिलेगा। लेकिन अभी चार पाँच दिन से ये चीज़ चल रही है, Bitcoin दिन के टाइम में जो हमारा टाइम जोन है इंडिया का उसकी बात करें तो दिन के टाइम में अच्छा मूवमेंट लेता है और फिर वापस रात होते होते वहाँ उसको रिजेक्शन मिलता है और वापस डेली क्लोजिंग उसी के अराउंड हो रही है फिफ्टी थाउजेंड एट हंड्रेड। तो यहाँ आप देख सकते हैं कि अभी मूवमेंट शायद हो, फिफ्टीन मिनट का चार्ट देखें, देखिए अभी लगातार रिट्रेसमेंट देखने को मिल रहा है। यहाँ पर रेड कैंडल्स बनी, एक आध ग्रीन कैंडल, फिर रेड कैंडल, फिर एक आध ग्रीन कैंडल, अभी ऐसा ही हुआ रेड कैंडल, फिर एक आध ग्रीन कैंडल। तो हो सकता है यहाँ से थोड़ा सा इस एरिया को आप वापस से टच करता हुआ देखें या फिर इस एरिया को, तो आप चाहें तो इसको लगातार वॉच करते रहें, या फिर थर्टीन यूएसडीटी पे या फिर thirteen point ten, thirteen point twenty के अराउंड में एक आप बाई जोन लगा दें, बाई लिमिट लगा दें, हिट करता है। उसके बाद उससे नीचे अगर आता है, अगर उससे नीचे आता है, थर्टीन यूएसडीटी से नीचे आता है, तो फिर आपकी एंट्री ट्वेल्व यूएसडीटी के अराउंड फिर आप देखें twelve point four, twelve point two के अराउंड वहाँ पर, और उससे भी नीचे आता है फिर इलेवन यूएसडीटी। तो दो तीन पार्ट में आपको बाय करना है, एक्युमुलेट करना है। देखिए एक्युमुलेशन ज़रूरी है कि आपका ऐसा नहीं कि परफेक्ट ट्रेड आपका हो गया कि आपने नहीं, आपने थर्टीन यूएसडीटी पे बाई कर लिया अब इससे नीचे नहीं जाएगा, या फिर आपने ट्वेल्व यूएसडीटी बाई कर लिया इससे नीचे नहीं जाएगा, या फिर आपने थर्टीन यूएसडीटी बाई किया और उससे नीचे नहीं गया, उससे ऊपर चला गया, बहुत अच्छी बात है। अगर उससे नीचे गया फिर आपको वहाँ पर अगर टेन परसेंट एट परसेंट का उसने करेक्शन लिया तो वहाँ पर आपको वापस बाय करना है। तो दो तीन पार्ट में आपकी एंट्री होनी चाहिए, जितना भी आप अमाउंट लगा रहे हो उसको। और दूसरी चीज़ ये है कि आप जितना भी अमाउंट लगा रहे हैं एक ही कॉइन में आपको नहीं लगाना है, कम से कम दो से तीन कॉइन आप जैसे दस हज़ार रुपया लगा रहे हैं तो पाँच पाँच हज़ार रुपये लगाइए, बीस हज़ार लगा रहे हैं तो कम से कम तीन कॉइन में लगाइए, या कम से कम चार कॉइन में पाँच पाँच करके, या दो कॉइन में भी दस दस, पर जो अच्छे कॉइन्स हैं उनमें। और एंट्री थोड़ा सा वेट करिए, पेशेंस रखिए। कल बहुत लोगों ने एंट्री ले ली होगी, आप जैसे अप हो रहा था वहाँ पर एंट्री ले ली होगी, बहुत लोगों ने एंट्री ली होगी, मार्केट अप हो रहा है अब यहाँ से तो बहुत ज़्यादा चला जाएगा, यहाँ से 55 चला जाएगा बीटीसी, दूसरे जो कॉइन है, तो ऐसा नहीं, थोड़ा सा करेक्शन आपको देखने को मिलता है। और देखिए आप वापस करेक्शन आपको सुबह जब आप उठे होंगे करेक्शन आपको देखने को मिला होगा। यहाँ से नेक्स्ट जो एरियाज़ है वो मैं आपको बताता हूँ कहाँ पर इसको रेजिस्टेंस फेस करने को मिलेगा। तो ये एक तो थर्टीन यूएसडीटी वाला एरिया है, यहाँ से ऊपर ऑलमोस्ट सेवनटीन यूएसडीटी, 17.5 वाला जो एरिया है ये वाला एरिया इसको रेजिस्टेंस फेस करने को मिलेगा। और उसके बाद नेक्स्ट जो टारगेट है ऑलमोस्ट ट्वेंटी टू यूएसडीटी वाला एरिया इसको रेजिस्टेंस फेस करने को मिलेगा। उसके बाद 27 के अराउंड में यहाँ पर जो इसका ऑल टाइम हाई है वो वाला एरिया इसको रेजिस्टेंस फेस करने को मिलेगा। और हालांकि इसका ऑल टाइम हाई यहाँ पर टेन सेंट से लेकर सिक्सटी यूएसडीटी वाला एरिया इसने टच किया था, तो वो भी आप कह सकते हैं, लेकिन वो ऑल टाइम हाई नहीं, वो एक फेक होता है कि एकदम से बाई बहुत ज़्यादा हो। अभी ट्वेंटी एट यूएसडीटी आप इसका हाई मान सकते हैं। तो यहाँ से आप शॉर्ट टर्म के पर्सपेक्टिव से भी अगर इसको तीन चार महीने के पर्सपेक्टिव से भी अगर बाय करते हैं, होल्ड रखते हैं, तो आपको ऑलमोस्ट यहाँ ट्वेंटी एट से भी ऊपर वाला एरिया आपको टच करता हुआ इसमें दिखेगा। अच्छा खासा पोटेंशियल इस कॉइन के अंदर, आपको अच्छा खासा ब्रेकआउट भी आने वाले दिनों में। थोड़ा सा यहाँ पर Bitcoin जूझ रहा है, Bitcoin ने एक रैली जैसी पकड़ी तो इसमें भी आपको एक अच्छी खासी रैली और इस टाइप की जो कैंडल्स आपको यहाँ पर प्रीवियसली देखने को मिली थी ट्वेल्व सेंट से ट्वेल्व यूएसडीटी से ट्वेंटी एट यूएसडीटी वाला एरिया, तो यहाँ आपको हो सकता है फोर्टी यूएसडीटी लॉन्ग टर्म के पर्सपेक्टिव से फिफ्टी यूएसडीटी भी टच करता हुआ देख सकें। एज अ ट्रेडर आपको यहाँ पर अगर आप एंट्री लेते हैं थर्टीन यूएसडीटी सिक्सटीन सेवेंटी वाला एरिया देखें और वहाँ से रिजेक्शन मिलता है, थोड़ा सा वहाँ पर प्रॉफिट बुक करें, प्रॉफिट बुक करते रहें थोड़ा बहुत। बाकी जो भी आप अमाउंट लगाएं वो आपका पर्सपेक्टिव जो भी हो, पर आपकी holding minimum eight to ten month की होनी चाहिए। बाई चांस मार्केट में डंप आता है तो आपको अमाउंट आपका कम से कम रिकवर हो जाए, आपको लॉस उसमें सेल नहीं करना पड़े। बाकी यहाँ पर हम कोई financial advice नहीं देते हैं, ये वीडियो सिर्फ एजुकेशन पर्पज़ से है। बाकी वीडियो अच्छा लगा लाइक ज़रूर करें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें। Thank you.